hello friends, तो welcome back to my channel smart study lecture में। चलिए फ्रेंड्स, आज के इस नए video में मैं आपको क्लास 12 Physics के सबसे महत्वपूर्ण numericals को solve कराने वाले हैं, जो कि आपके 2024 board exam के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यदि फ्रेंड्स आप हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसे ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट video आपके लिए लाता रहता हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, video को शुरू करते हैं। देखिए, जो आपका क्वेश्चन नंबर पहला दिया है कि ए प्रिज्म कोण वाले प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक, यानी कि अपवर्तनांक एन का जो मान दिया है कोसेक ए बाई टू है, तो न्यूनतम विचलन कोण क्या होगा, यानी कि हमको बताना है कि डेल्टा यम का मान क्या होगा। देखिए एक बार और क्वेश्चन को पढ़ देते हैं कि ए प्रिज्म कोण वाले प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक एन का मान कोसेक ए बाई टू है, तो न्यूनतम विचलन कोण क्या होगा। तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं फ्रेंड्स, और ये आपके board exam में पूछा गया सवाल है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर लिखेंगे फ्रेंड्स कि हल, यहाँ पर देखिए हल लिखने के बाद से लिखेंगे फ्रेंड्स कि दिया है। देखिए आप board exam में सेम इसी तरह से सॉल्व कीजिएगा numericals को, ठीक है। अब देखिए इसमें आपका मान कौन कौन सा दिया है, तो ए प्रिज्म कोण वाले प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक, यानी कि देखिए यन का जो मान दे दिया है अपवर्तनांक, वो आपका कितना दिया है, कोसेक ए बाई टू दे दिया है, ठीक है, आपका क्वेश्चन में दे दिया है। उसके बाद से देखिए ए प्रिज्म कोण, यानी कि देखिए यहाँ पर लिखेंगे प्रिज्म, प्रिज्म कोण, तो प्रिज्म कोण को हम ए से प्रदर्शित करते हैं। किससे प्रदर्शित करते हैं, ए से। अब उसके बाद से बोला है कि न्यूनतम विचलन कोण क्या होगा, तो न्यूनतम विचलन कोण क्या होता है, डेल्टा यम। तो हमको डेल्टा यम का मान बताना है कि क्या होगा। तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, एक आपका सूत्र होता है, वो आपका देखिए क्या होता है कि अपवर्तनांक, यहाँ पर लिखेंगे कि यन अपवर्तनांक एन बराबर आपका जो सूत्र होता है साइन ए प्लस में डेल्टा यम डिवाइडेड बाई टू और पूरे के बट्टे में होता है साइन ए बाई टू। ये आपका अपवर्तनांक एन का जो सूत्र होता है, इसको आप अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि इसी पे आपके numericals पूछे जाते हैं board exam में। अब देखिए यहाँ पे जब इस मान को जब रखेंगे तो यन का मान आपका क्वेश्चन में दे दिया है, देखिए यन का मान दे दिया है कोसेक ए बाई टू, तो यहाँ पर हम लिखेंगे कोसेक ए बाई टू बराबर में साइन अपवर्त, देखिए प्रिज्म कोण का मान आपका ए ही दिया है, और प्लस में हमको डेल्टा यम का मान ज्ञात करना है, और पूरे बटे में टू अपान में sine sine A by two हो जाएगा। अब देखिए साइन ए बाई टू का कोसेक ए बाई टू में क्या करेंगे, गुणा कर देंगे, तो यहाँ से आपका देखिए हो जाएगा कोसेक ए बाई टू और इंटू में sine sine A by two बराबर में क्या हो जाएगा, तो यहाँ से आपका हो जाएगा साइन ए प्लस में डेल्टा यम और डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा टू। अब देखिए फ्रेंड्स, आप पढ़े होंगे कि कोसेक ए बाई, यानी कि देखिए जो आपका साइन जो होता है, साइन का जो उल्टा होता है आपका क्या होता है, एक बट्टा कोसेक ए होता है, ये आप त्रिकोणमिति में पढ़े होंगे। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स आपका दिया है कि कोसेक ए बाई टू, तो इसको हम लिख सकते हैं एक बट्टा एक बटा साइन ए बाई टू, इतना लिख सकते हैं। समझ में आया? देखिए कैसे लिख सकते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि साइन ए बराबर होता है एक बटा कोसेक ए, तो यहाँ पर कोसेक ए बाई टू, तो हमको कोसेक जब जब मान ज्ञात करेंगे तो साइन यहाँ पर आ जाएगा, कोसेक इसका जवाब आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए कोसेक ए बाई टू को हम लिख सकते हैं एक बटा साइन ए बाई टू और इंटू में साइन ए बाई टू बराबर में आपका दिया है साइन ए प्लस में डेल्टा यम और डिवाइडेड बाई टू दिया है। अब चलिए देखते हैं फ्रेंड्स कि इसके आगे। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ से आपका कितना आ गया है, यहाँ से आपका हो जाएगा वन। चलिए यहाँ पर लिख लेते हैं, यहाँ से आपका हो जाएगा वन बराबर में साइन साइन ए प्लस में डेल्टा यम और डिवाइडेड बाई टू हो जाएगा। इतना तक समझ में आ गया। अब चलिए देखते हैं फ्रेंड्स कि इसके आगे क्या हो जाएगा। तो यहाँ तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स आपका वन बराबर में आपका कितना आया है, साइन ए प्लस में delta m divided by two. अब देखिए वन वन जो होता है आपका साइन में किसका मान होता है, तो आपका साइन 90 डिग्री का जो मान होता है, साइन 90 डिग्री का मान वो आपका होता है वन। तो यहाँ से आपका हो जाएगा साइन ए प्लस में delta m divided by two हो जाएगा। अब देखिए साइन 90 डिग्री हो गया, इधर हो गया sine A plus delta m by two. तो यहाँ पर देखिए इसका जो मान जब ज्ञात करेंगे तो यहाँ से आपका हो जाएगा 90 डिग्री बराबर में ए प्लस में delta m divided by two. देखिए ये आपका कैसे हुआ है, देखिए एक आपका सूत्र होता है त्रिकोणमिति में, इनवर्स त्रिकोणमिति जब आप पढ़ेंगे क्लास बारह में तो वहाँ पर सूत्र होता है साइन थीटा बराबर, यदि आपका दिया रहेगा साइन 45 डिग्री तो इसका जो थीटा का जब मान ज्ञात करते हैं तो यहाँ से आपका हो जाता है sine inverse sine 45 degree. तो यहाँ से आपका थीटा का जो मान आता है वो आपका आता है 45 डिग्री। कितना आता है? 45 डिग्री, यानी कि थीटा का मान इससे यहाँ पर तुलना कर देंगे, साइन आपका हट जाता है। तो सेम इसी प्रकार से यहाँ से आपका 90 डिग्री बराबर में A plus delta m divided by two हो जाएगा। अब देखिए दो से इसमें जब गुणा करेंगे तो आपका कितना हो जाएगा 180 बराबर में ए प्लस डेल्टा यम। अब देखिए आपका क्वेश्चन में क्या बोला था कि न्यूनतम विचलन कोण यानी कि डेल्टा यम का मान पूछा था। तो यदि हम डेल्टा यम का मान ज्ञात करेंगे यहाँ से तो इसको क्या करेंगे, ए को पक्षांतर कर देंगे तो यहाँ से हो जाएगा 180 डिग्री माइनस का ए। तो यही आपका किसका मान आ गया, तो यही आपका आ गया न्यूनतम विचलन कोण यानी कि डेल्टा यम का जो मान आ गया वो आपका आ गया 180 डिग्री माइनस का ए। तो यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो आशा करते हैं फ्रेंड जो आपका क्वेश्चन नंबर पहला दिया है ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर दूसरा। देखिए फ्रेंड जो आपका क्वेश्चन नंबर दूसरा दिया है कि तीन सेमी लंबी एक वस्तु पंद्रह सेमी फोकस दूरी वाले अवतल दर्पण के सामने कितना दिया है, बीस सेमी की दूरी पर रखी है, तो प्रतिबिंब की स्थिति, आकार और प्रकृति ज्ञात करना है। चलिए फ्रेंड्स इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हम सबसे पहले लिखेंगे फ्रेंड्स कि दिया है, देखिए जो आपका मान दिया है क्वेश्चन में उसको क्या करेंगे कि लिख लेंगे। तो देखिए आपका किसका किसका मान दिया है, तो देखिए तीन सेमी लंबी एक वस्तु यानी कि ऑब्जेक्ट ओ का मान कितना दे दिया है, तीन सेमी दे दिया है। उसके बाद से आपका क्वेश्चन में बोल रहा है कि पंद्रह सेमी फोकस दूरी यानी कि देखिए जो आपका अवतल दर्पण में फोकस दूरी होता है आपका माइनस होता है, तो माइनस का पंद्रह सेमी हो जाएगा। उसके बाद आपका बोल रहा है कि देखिए अवतल दर्पण के सामने बीस सेमी की दूरी पर यानी कि यू का मान माइनस का बीस सेमी।
तो हमको किसका मान ज्ञात करना है, भी का मान हमको बताना है और प्रकृति भी बताना है, ऑब्जेक्ट यानी कि इमेज आई का मान हमको बताना है। तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो हम जानते हैं फ्रेंड्स कि दर्पण, यहाँ पर लिखेंगे कि दर्पण के सूत्र से, तो देखिए जो आपका दर्पण का जो सूत्र होता है फ्रेंड्स वो आपका क्या होता है, एक बटा यफ बराबर में एक बटा भी प्लस में एक बटा यू होता है। ये आपका क्या होता है, दर्पण सूत्र होता है। तो चलिए इसमें मान को रखते हैं। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पे एक बटा यफ, तो यहाँ से आपका हो जाएगा माइनस का एक बटा पंद्रह हो जाएगा, अब बराबर में एक बटा भी, अब प्लस में एक बटा यू, तो यू का मान आपका दिया है माइनस का बीस, यहाँ से हो जाएगा माइनस का बीस। अब देखिए इसको पक्षांतर करेंगे तो यहाँ से हो जाएगा माइनस का एक बटा पंद्रह और ये आपका माइनस दिया इधर आएगा तो प्लस में हो जाएगा एक बटा बीस बराबर में एक बटा भी। अब देखिए पंद्रह और बीस का एलसीएम कितना हो जाएगा, तो आपका हो जाएगा साठ हो जाएगा। देखिए कि एलसीएम कैसे निकालते हैं, यहाँ आपका दिया है पंद्रह और बीस, तो सबसे छोटी संख्या से इसको इसको यहाँ पे आपका अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे तो यहाँ से हो जाएगा दो से काटेंगे इसको, तो यहाँ से आपका हो जाएगा दस, पुनः दो से काटेंगे तो यहाँ पंद्रह नहीं कटेगा, दो पच्चे दस। अब देखिए आपका तीन से कट जाएगा, तीन पच्चे पंद्रह और पाँच हो जाएगा, पाँच एक कम पाँच। अब देखिए यहाँ से दो दूनी चार, चार तीन बारह, बारह पच्चीस साठ हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए पंद्रह से साठ में जब भाग करेंगे तो पंद्रह चौको साठ, चार बार में जाएगा, चार का एक में गुणा कर देंगे तो माइनस का चार, अब प्लस में बीस तिहाई साठ, यानी कितना बार में जाएगा, तीन बार में, यहाँ से हो जाएगा तीन बराबर में एक बट्टा भी। अब देखिए चार में से तीन को जब हटाएंगे तो माइनस का एक बट्टा हो जाएगा साठ बराबर में एक बट्टा भी। तो यहाँ से यदि हम भी का मान ज्ञात करेंगे, तीन गुणा कर देंगे तो भी बराबर कितना आ जाएगा, माइनस का साठ सेमी हो जाएगा। भी का मान कितना आ गया, तो भी का मान आपका जो आ गया वो आपका आ गया माइनस का साठ सेमी आ गया। अब देखिए फ्रेंड्स हम एक जानते हैं सूत्र होता है कि इमेज बट्टा ऑब्जेक्ट is equal to minus का भी बट्टा भी बटा यू, आपका आवर्धन यम का सूत्र होता है, ठीक है। इमेज बटा ऑब्जेक्ट is equal to minus का भी बटा यू. तो चलिए इसमें मान को रखते हैं। तो देखिए हमको आई का मान ज्ञात करना है, ओ का मान आपका देखिए क्वेश्चन में दे दिया है, कितना दिया है, तीन सेमी। तो यहाँ पर देखिए हम रख देंगे तीन बराबर में माइनस का भी, भी का मान आपका कितना है, माइनस का साठ, और बट्टे में यू का मान आपका क्वेश्चन में दे दिया है, वस्तु से कितना दूरी पर था, बीस सेमी। तो यहाँ पर रख देंगे माइनस का बीस। अब देखिए इस माइनस ये माइनस कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पर देखिए बीस का आई में गुणा कर देंगे तो यहाँ से हो जाएगा तेरह गुणा बीस आई बराबर में माइनस का साठ और तीन कितना हो जाएगा, माइनस का छः त्रि अट्ठारह, यानी कि माइनस का एक सौ अस्सी। अब देखिए एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, दो नवा अट्ठारह, यानी कि आई का जो मान आ गया अब कितना आ गया, माइनस का नौ सेमी आ जाएगा। कितना आ जाएगा, माइनस का नौ सेमी। अब देखिए जो आपका आई का मान आ रहा है वो आपका कितना आ रहा है, नौ सेमी। और जो आपका ऑब्जेक्ट जो आपका तीन सेमी लंबी आपका क्या है, एक वस्तु है, और इसका जो आपका यहाँ पे आप जो आपका प्रतिबिंब यहाँ पर देखिए नौ सेमी लंबा आपका यहाँ पे इमेज बन रहा है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स ये आपका क्या है, माइनस में आया है, यहाँ पर आपका कितना आया है, माइनस में आया है। तो माइनस में यानी इसका जो प्रकृति हो जाएगा, प्रकृति वो आपका क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, तो आपका हो जाएगा वास्तविक हो जाएगा। क्या हो जाएगा, वास्तविक हो जाएगा। तो, तो आशा करते हैं फ्रेंड जो आपका क्वेश्चन नंबर दूसरा दिया है ये भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो यदि फ्रेंड्स video आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं ऐसे एक और नए video में, तब तक के लिए धन्यवाद।